आज मैं आपके साम में पुना उपसे तो आपको एक नया टॉपिक लेकर के जिसका नाम है How to do effective study and how to clear the exams even if you have not studied in fully manner सबसे पहले मैं आपको बता दो कि यह आप पूरा वीडियो देखिए ताकि आप इसको जान सबी कि हमने कितनी जानकारी बिरत की है आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए एक लाल बटन नहीं जिसमे सब्सक्राइब दिखा है इस पर प्लिक करिए और जिससे कि आपको हमारे सारे वीडियो समय समर में मिलते रहे है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप किसी कारणास जॉब की चलते या बिजी लाइक की चलते तो आप पढ़ाई पाता ही ही करते हैं तो मैं आप बताना चाहूँ कि यह जो शरल दरीका में बता रहा रहा आप एक्टिव स्टडी का यह आपका एक्जाम क्लियर कर पाएंगा हां टॉप तो नहीं कर सकते हैं बट हां आप फिर नहीं हों नामर वाण आप आप गोड़े वेबसाइट और सब्सक्राइब नियुक्त रॉप निज़ पर जाकर कि आपको पूराने सारे क्विश्चन पेपर निकाल रहा हैं ध्यापकना 2016 से पैपर पैटन चेंग हो गया हूँ है इसलिए आपको 2016 के पहले की पैपर पैटन आपको ज् अब करने सारे क्यों को बुक में टिक करना या नोट बुक में लिखना है और फिर आपको उन सारे questions को ही जाकर के summarize करना है, पढ़ना है, याद करना है, अगर आपके उसको कोई विश्योंस से आती है, आप हमसे सीधा संपर कर सकते हैं, या comment box में दिसकते हैं, आप मेरे चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब करिए, जैसुए ना